दोस्तों, अगर आप लोगों के mobile में network problem आ रहा है तो आप लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखें, क्योंकि मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग अपने mobile का network problem को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों दोस्तों क्या होता है कि आप लोगों के mobile में एक या दो टावर रहता है और कभी-कभी तो एक भी टावर नहीं रहता है। इस कारण कभी भी आपके mobile में कोई कॉल करता है या फिर आप लोग अपने mobile से किसी को कॉल करते हैं तो दोस्तों अच्छा से बात नहीं हो पाता है, आवाज़ कट कट के आता है, या फिर दोस्तों आप लोगों के mobile का इंटरनेट काम नहीं कर रहा है और इंटरनेट आप लोगों के mobile का काम भी करता है तो बहुत ज़्यादा स्लो काम करता है। दोस्तों ये सारा प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं दोस्तों, और आप लोगों के mobile का network भी सही हो जाएगा दोस्तों। आप लोगों के mobile में फुल टावर आएगा। बस आप लोगों को ये वीडियो को पूरा एंड तक देखना है, बिल्कुल भी वीडियो को स्किप नहीं करना है दोस्तों। तो दोस्तों आप लोग जो है किसी भी कंपनी का सिम यूज करते हैं उससे कोई लेना देना नहीं है। आप लोग जियो का सिम यूज करते हैं या फिर एयरटेल या फिर वोडा या फिर आइडिया, आप लोग किसी भी कंपनी का सिम यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बस आप लोगों को अपने mobile में एक सेटिंग करना है दोस्तों। अगर आप लोग अपने mobile में ये वाला सेटिंग कर लेते हैं तो आप लोगों के mobile में network problem सॉल्व हो जाएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों हम लोग जानते हैं कि वो सेटिंग हम लोग कैसे कर सकते हैं अपने mobile में। दोस्तों आप लोगों को अपने mobile का network problem को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को अपने mobile की सेटिंग में आ जाना है। अपने mobile की सेटिंग में आने के बाद आप लोगों को यहाँ पे ढूंढ लेना है mobile network, या फिर दोस्तों आप लोग देख सकते हैं मेरे mobile में वायरलेस एंड network नाम से ये सेटिंग दिया हुआ है। आप लोगों के mobile में mobile network नाम से ये सेटिंग दिया होगा। तो आप लोगों के mobile में जो भी नाम से ये सेटिंग दिया है आप लोगों को ये वाला सेटिंग ढूंढ लेना है, network सेटिंग, और उस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है दोस्तों। क्लिक करने के बाद आप लोगों को फिर से यहाँ mobile network में क्लिक कर देना है। mobile network में क्लिक करने के बाद यहाँ पे सिम वन और सिम टू आ जाएगा दोस्तों। तो जिस भी सिम में आप लोगों का network नहीं आ रहा है, जिस भी सिम में आप लोगों का network problem आ रहा है दोस्तों, टावर का प्रॉब्लम आ रहा है, उस सिम का एक्सेस पॉइंट नेम में आप लोगों को क्लिक कर देना है। आप लोग देख सकते हैं जैसा कि मेरा सिम टू में network problem हो रहा है तो मैं यहाँ पे एक्सेस पॉइंट नेम में क्लिक कर देता हूँ दोस्तों। सिम टू में आप लोगों को भी सिलेक्ट कर लेना है सिम वन और सिम टू। जो भी सिम में आप लोगों का network problem आ रहा है उस सिम का एक्सेस पॉइंट नेम में आप लोगों को क्लिक कर देना है दोस्तों। इस पर क्लिक करने के बाद आप लोगों को फिर से यहाँ ऊपर थ्री डॉट में क्लिक कर देना है। थ्री डॉट में क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ रीसेट टू डिफ़ॉल्ट में क्लिक कर देना है दोस्तों। रीसेट टू डिफ़ॉल्ट में क्लिक करने के बाद आप लोगों को अपने mobile को रीस्टार्ट कर लेना है दोस्तों। स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना है mobile को। दोस्तों यहाँ से सारा सेटिंग को करने के बाद आप लोग जैसे ही अपने mobile को स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करेंगे तो आप लोगों के mobile का network problem सॉल्व हो जाएगा दोस्तों। हंड्रेड परसेंट आप लोगों के mobile का network problem सॉल्व हो जाएगा दोस्तों।